हेलो, हाय, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही आसानी से बनने वाला एक स्नैक्स की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए आइए देखते हैं। उसके लिए मैंने उबले आलू लिए हैं कुछ, उसको मैश कर लूँगी और ब्रेड के स्लाइसेस हैं, इनके किनारों को कट कर लूँगी। सारे किनारों को अच्छे से कट करने के बाद जो बीच का पार्ट बचेगा उससे हमें बनाना है। तो इस तरह से चारों स्लाइस के मैं किनारों को कट कर लूँगी और इस तरह से बीच वाला पार्ट यूज़ करना है हमें। तो उसके लिए मैश किए हुए आलू में मैं कुछ मसाले मिलाऊँगी। तो वन फोर टीस्पून मैंने हल्दी डाला है, वन टीस्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून मैंने ज़ीरा मिर्चा का पाउडर डाला है और आधा टीस्पून मैंने चाट मसाला डाला है, एक टीस्पून मैंने नमक डाला है और दो तीन हरी मिर्च और एक मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने चॉप करके डाला है, जिससे कि और ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार हो जाएगा। थोड़ी सी धनिया की पत्ती डाल दिया है, इससे खुशबू बहुत अच्छी आएगी और सर, सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब एक अलग से मैंने बाउल में लिया है दो चम्मच मैदा, उसमें थोड़ा सा नमक डालूँगी और थोड़ा सा कलर के लिए हल्दी डालूँगी। एक चम्मच भर कर मैंने तिल डाला है, सफ़ेद वाला जो तिल होता है, और थोड़ी सी काली मिर्च हो आपके पास, काली मिर्च डाल दिए, सफ़ेद वाली मिर्च का, का पाउडर वो डाल दिया मैंने, और थोड़ी सी धनिया की पत्ती डालकर सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक गाढ़ा सा बैटर तैयार कर लिया है। इस बैटर को मिक्स करके अच्छे से हम लोग रख लेंगे साइड में और ये बाद में हमारे यूज़ में आने वाला है। तो इस तरह से सारे मिक्सचर को अच्छे से हम लोग को पानी के साथ मिक्स कर लेना है ताकि कोई भी लम्स इसमें ना रहे। इस तरह की इसकी थिकनेस रहेगी। अब ब्रेड की स्लाइस जो हमने कट करके रखी है उसको इसमें डिप करेंगे दोनों साइड से। मैंने थोड़ा सा हल्दी पाउडर और डाल दिया है ताकि कलर अच्छा सा आ जाए इसका। अब ये जो मिक्सचर हमने पोटैटो का बना कर रखा है, आलू का मिक्सचर चटपटा सा, उसको इसके अंदर फिल कर देंगे और चारों तरफ से ब्रेड को मोड़ते हुए एक गोल बॉल की तरह बना लेंगे। इस तरह से हाथों को घुमाते हुए अच्छा सा एक बॉल शेप दे देंगे ताकि कोई भी आलू का मिक्सचर बाहर निकलने की जगह ना बचे। और फिर हाथ से टैप कर लेंगे हम लोग, थोड़ा चिपटा सा आलू की टिक्की जैसे बनाते हैं उस तरह से इसको टैप कर लेंगे। टैप करने के बाद फिर से हम लोग बैटर में एक बार डिप कर लेंगे। इसी तरह से मैंने सारे बना लिए स्नैक्स अपने और एक कढ़ाई में अच्छे से तेल गर्म करने के बाद सारे नाश्ते को उसमें डाल दिया है और मीडियम फ्लेम पर अच्छे से हम लोग फ्राई कर लेंगे क्रिस्पी होने तक। एक साइड का अच्छा सा गोल्डन क्रिस्पी फ्राई हो जाएगा, फिर हम लोग उसको पलट देंगे और पलटने के बाद फिर से दूसरे साइड को भी हम लोग अच्छे से गोल्डन फ्राई कर लेंगे और बहुत ही मज़ेदार सा क्रिस्पी सा एकदम चटपटा, बहुत ही मज़ेदार ये नाश्ता बनकर रेडी हो जाएगा। इतने जल्दी और इतना मज़ेदार नाश्ता अगर बन जाए फटाफट से, भूख लगी हो या कोई मेहमान आए तो आप फ़ौरन से बना सकते हैं और मज़ेदार होने के साथ साथ इतने जल्दी बनकर तैयार होता है कि कुछ सोचने की ज़रूरत ही नहीं है कि कोई मेहमान आया है या हमें भूख लगी है या किसी के लिए भी बनाना है तो सोचने की ज़रूरत नहीं है कि टाइम टेकिंग है, क्योंकि ये फटाफट से बनकर रेडी हो जाता है और इतना ज़्यादा मज़ेदार होता है कि हमें खाकर तो मज़ा आ ही जाता है। तो अगर इस तरह से नाश्ते की ये रेसिपी आपको मेरी आसान सी पसंद आई हो और इतनी ज़्यादा मज़ेदार, तो लाइक शेयर करिए मेरे वीडियो को। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो फटाफट से जाइए और सब्सक्राइब कर दीजिए। और देखकर आपको मज़ा तो ज़रूर से आया होगा ये इतना मज़ेदार सा नाश्ता। तो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो इतना आसान सा नाश्ता फटाफट से बनाने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। जाइए और फटाफट अपने किचन में जाकर आलू को बॉयल कीजिए। जब तक आलू बॉयल होगा तब तक आप दूसरा वाला बैटर बनाकर रेडी कर लीजिए और ये नाश्ता बनाकर चाय के साथ एंजॉय कीजिए या फिर किसी हरी चटनी या सॉस के साथ एंजॉय कीजिए।